इस मैच में वीडियो अगर देखकर टीम बनाओगे तब भी आप ना आराम से विन कर जाओगे। इस मैच में वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा जो आपको टीम बनाने में काफ़ी हेल्प करेंगे। बस आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना। तो इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे वो होगा यूएफा चैंपियंस लीग का फुटबॉल का मैच, जो आज खेला जाएगा अटालांटा और रियल मैड्रिड के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के इस मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और यह टॉपिक भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को जीतेगी और कितने गोल करके इस मैच को जीतेगी और आज के मैच में किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और उन्हीं ग्यारह प्लेयर में से किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना है। ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दी जाएंगी। बस आप वीडियो को ध्यान से और पूरा देखना, ओके। तो चलिए अब हम देखते हैं टीम न्यूज़ के बारे में। कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं दोनों टीम की ओर से जिनका सिलेक्शन तो बहुत ज़्यादा है लेकिन वो इस मैच में नहीं खेलेंगे। सबसे पहले हम अटालांटा की ओर से क्लियर करते हैं। तो यहाँ से सका मक्का है जो नहीं खेलेगा, सकाल विनी जो इस टीम का मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो भी नहीं खेलेगा, कोड्राडो ये भी नहीं खेलने वाला। और रियल मैड्रिड की ओर से देख सकते हो कार्वाजल इस टीम का एक फुल बैक है वो नहीं खेलेगा, डियागो अलाबा है, डेविड अलाबा ये नहीं खेलेगा, मिलिटाओ है ये नहीं खेलेगा, मैंडी है जो न्यू इंजरी के कारण बाहर हुआ है, मसल्स इंजरी के कारण, ओके। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं जो इस मैच में नहीं खेलने वाले, अगर इनको सेलेक्ट किया है तो आप अपनी टीम से ड्रॉप कर दीजिए। तो अब हम बात करते हैं दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस के बारे में। तो दोस्त अब तक इन दोनों टीम के बीच में लास्ट के तीन हेड टू हेड मैच खेले जा चुके हैं और तीन में से एक भी मैच अटालांटा की टीम ने नहीं जीता, बल्कि तीन के तीन मैच हारे हैं। और अटैक वाइज देखा जाए तो अटालांटा जीरो पॉइंट थ्री मतलब पिछले तीन मैच में सिर्फ अटालांटा ने एक गोल किया है और दो गोल एवरेज पर मैच में कंसीड किया है। तो कहने का मतलब रियल मैड्रिड ने इस टीम के सामने तीन मैच खेले हैं, तीनों मैच रियल मैड्रिड की ही टीम जीती है। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा फुटबॉल खेला है मैड्रिड ने। लेकिन हम बात करें जो लास्ट मैच हुआ था दो हज़ार चौबीस में इन्हीं दोनों टीम के बीच में यूएफा सुपर कप का मैच था। रियल मैड्रिड ऐसे मैच को कभी नहीं छोड़ती, बड़ा मैच में हमेशा अच्छा रिजल्ट पाती है, ओके। चाहे मैच अवे में खेला जाए चाहे होम में खेला जाए। और जब होम में हो तो ये टीम बहुत कॉन्फिडेंस के साथ खेलती है और देख सकते हो आप पिछला मैच इसने अपने ही होम ग्राउंड में टू जीरो से जीत लिया था। उससे पिछले मुकाबला रियल मैड्रिड अगेन खेली थी दो हज़ार इक्कीस में और उस मैच को भी रियल मैड्रिड की टीम ने जीता, ना कि अटलांटा। अटलांटा ने तो तीनों मैच हारे हैं। और उससे पिछला मुकाबला देख सकते हो, उससे पिछला मुकाबला अटलांटा के होम ग्राउंड में खेला गया था और वो मैच रियल मैड्रिड जीती चैंपियंस लीग के। तो हेड टू हेड के अनुसार तो ये क्लियर है कि रियल मैड्रिड की टीम एक बहुत बेहतरीन टीम देखने को मिलती है। लेकिन अब हम बात करेंगे दोनों टीम का रीसेंट फॉर्म के बारे में। तो रिसेंटली अगर हम देखें तो अटालांटा जो इटली की सेरी ए लीग में खेलती है और वहाँ पर देख सकते हो पिछले छः मैच में इस टीम ने छः के छः जीते हैं, ना ही कोई मैच ड्रॉ खेला ना ही कोई मैच लॉस किया। अटैक टू एट है, डिफेंस जीरो सेवन है। तो अटैक से लेकर डिफेंस तक काफ़ी अच्छा फुटबॉल खेली है, अधिकतर मैच में हार का सामना नहीं किया बल्कि जीत का सामना किया। अब देखो एसी मिलान जो एक बहुत ही बेहतरीन क्लब है फुटबॉल में।
अगर देखा जाए ना इटली की सेरी ए लीग में तो ये बहुत बेहतरीन क्लब है, यहाँ तक चैंपियंस लीग में भी इसका रोल हमेशा रहता है। उसके सामने अटालांटा टू वन से जीती है और रोमा के सामने भी अटालांटा की टीम टू वन से जीती है। और यंग बॉयज जो बहुत अच्छी बहुत अच्छा क्लब है, चैंपियंस लीग में उसको सिक्स वन से हराया था। और अटालांटा ने परमा को थ्री वन से हराया था, उडिनीज को टू वन से हराया था और स्टटगार्ट को भी टू जीरो से चैंपियंस लीग में हराया है। तो कहना का सीधा सा मतलब है अब तक जितने भी मैचेस यूएफए चैंपियंस लीग में और इटली की सेरी ए लीग में खेले हैं इस टीम ने सभी मैच में जीत हासिल की है। तो परफॉर्मेंस अटलांटा का काफ़ी शानदार है, अटैक से लेकर डिफेंस तक। अब हम बात करते हैं जो one of the best club है रियल मैड्रिड, उसके बारे में। तो रियल मैड्रिड ने लास्ट के छः मैच में से चार मैच में जीत हासिल की है और दो मैच में इस टीम ने हार का सामना किया है। अटैक है टू पॉइंट टू का, डिफेंस है जीरो पॉइंट सेवन का। तो ये टीम भी काफ़ी अच्छा फुटबॉल के लिए, अटैक तो बहुत शानदार है। वहीं पर बात करें डिफेंस भी थोड़ा सा कंसीड करता है गोल, वरना डिफेंस भी मजबूत है। पिछला मैच गिरोना के सामने टीम थ्री वन से मैच को जीत गई थी। एथलेटिक क्लब के सामने टीम मैच जरूर हारी थी, लेकिन वहां पर भी इस टीम ने एक गोल स्कोर किया था। गेटाफे के सामने टीम टू वन से जीत गई, टू जीरो से। और लिवरपूल के सामने ये टीम ज़रूर हारी है। लिवरपूल बहुत अच्छा फुटबॉल क्लब है, फिलहाल के टाइम पर उसके सामने ये टीम हार गई। और लेगानेस के सामने थ्री जीरो से जीती है और ओसासुना के सामने फोर जीरो से जीती है। तो रियल मैड्रिड का रिसेंट फॉर्म अच्छा है, अटैक से लेकर डिफेंस तक। थोड़ा सा वीक है डिफेंस रियल मैड्रिड का। तो दोस्त अब बात ये आती है कि मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम इस मैच में कितने गोल करके जीतेगी। तो दोस्त मुझे लगता है जो आज का मैच है ना अटलांटा के होम ग्राउंड में खेला जाएगा। सबसे पहले तो ये क्लियर कर दूं। और रियल मैड्रिड इस मैच में एक अवे टीम है और जो टीम अपना होम में खेलती है उसके पास ना एडवांटेज काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं। सबसे पहले तो एडवांटेज ये रहता है कि जो टीम्स मैनेजमेंट है उनका काफ़ी सपोर्ट रहता है। दूसरी बात फैंस का काफ़ी सपोर्ट रहता है। तीसरी बात यह है कि इनको कोई ट्रैवल नहीं करना पड़ता। अब रियल मैड्रिड स्पेन से आएगी इटली, तब जा यहाँ ये मैच खेलेगी और इटली की टीम अपने ही होम ग्राउंड में खेलेगी, तो यहाँ पर ट्रैवल का कोई झंझट ही नहीं है। तो ये थोड़ा सा फुटबॉल में काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। ओके, तो दोस्त अब बात ये आती है कि मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा। तो सबसे पहले मैं ये भी क्लियर कर देता हूँ, अटलांटा चैंपियंस लीग में फिफ्थ पोजीशन पर है और रियल मैड्रिड की जो टीम है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन पोजीशन में है, क्योंकि चैंपियंस लीग हो चाहे ये इटली की सेरी ए लीग हो, अटलांटा ने इस सीजन में बहुत शानदार फुटबॉल खेला है, अटैक से लेकर डिफेंस तक। और रियल मैड्रिड का रिसेंट फॉर्म अच्छा है, लेकिन चैंपियंस लीग में इतना अच्छा परफॉर्मेंस रहा नहीं है।
तो बात आती है कि मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा। देखो ये चीज़ तो क्लियर है कि Real Madrid one of the best club है, तो ये गोल तो मारेगी ही मारेगी। अब कितने गोल मारेगी ये चीज़ क्लियर नहीं कर सकता, लेकिन एटलीस्ट ये तो है कि एक गोल रियल मैड्रिड की तरफ से आएगा। और अटलांटा एक बहुत बेहतरीन क्लब है, लेकिन सामने वाला डिफेंस मजबूत है, तो मुझे लगता है कि अटलांटा इस मैच में ज़्यादा गोल तो नहीं कर पाएगा, लेकिन एक गोल कहीं ना कहीं अटलांटा की ओर से भी आएगा। तो मुझे लगता है कि ये मैच एक अटैकिंग ड्रॉ पर फिनिश हो जाएगा, ये मेरा प्रेडिक्शन है। अब यही प्रेडिक्शन हमें अपनी फैंटेसी की टीम बनाने में यूज़ करना है। अब टीम में कौन कौन से प्लेयर लेके चलने, किस प्लेयर को कैप्टन देना, किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना, ये सारी की सारी जानकारी आपको दोनों टीम की लाइनअप और प्लेयर का स्टेट के बेस पर दी जाएगी। तो चलिए अब हम सबसे पहले लाइनअप पर ही फोकस करते हैं। तो आज के मैच में अटलांटा की ओर से कुछ इस प्रकार की लाइनअप रहेगी। ये टीम थ्री फोर वन टू के फॉर्मेशन से प्लेइंग इलेवन में खेलती है। हर एक प्लेयर का स्टेट्स यहाँ पर आपको मैंने मेंशन किया हुआ है। इस टीम ने चैंपियंस लीग में पाँच मैच खेले, अब आप पाँच मैच का स्टेट्स देख सकते हो। जैसे कि साद है, पाँच मैच खेला, पाँचों मैच में स्टार्ट किया, हर मैच में एटलीस्ट नब्बे मिनट का तो एवरेज नहीं है, लेकिन इसको जब भी जब भी मौका मिला है साठ पैंसठ मिनट हर टाइम खेला है। अब तक एक गोल एक असिस्ट निकाल चुका है। तो बाकी और प्लेयर्स का भी स्टेट्स चेक कर सकते हो कि किस प्लेयर ने ज़्यादा गोल किए हैं, ज़्यादा असिस्ट किए हैं, कौन से प्लेयर का एवरेज है नब्बे मिनट खेलने का। ओके, लेकिन अब हम लाइन अप के अनुसार प्लेयर सेलेक्ट करेंगे। सबसे पहले हम बात करें गोलकीपर। आज के मैच में अटालांटा का ही गोलकीपर हम अपनी टीम में लेकर जाएंगे। दोनों टीम का गोलकीपर बराबर से टेस्ट होगा, जिसको चाहे आप अपनी टीम में रख सकते हो। ओके, मैं गोलकीपर अटालांटा को लेकर जाऊंगा। बात करें डिफेंस में तो बैराट है और इसाक हीन है और यहाँ से साद कोला कोलाशिनाक है। साद का रिसेंट फॉर्म देखा है, जैसे चैंपियंस लीग में एक गोल एक असिस्ट किया, लेकिन ये प्लेयर ऐसे हैं अगर गोल ये टीम करेगी, सॉरी अगर ये टीम मैच हारेगी नहीं तभी इतना पॉइंट नहीं दे पाएंगे। अगर मान लो क्लीन शीट का झंझट आया तब ये पॉइंट दे सकते हैं। अगर मेरा नज़रिया देखा जाए तो इन डिफेंडर में से मैं सिर्फ एक डिफेंडर को सजेस्ट करूंगा, वो सिर्फ साद रहेगा। ओके, बाकी मैं किसी भी डिफेंडर को नहीं ले पाऊंगा। बात करें यहाँ से बेलानोवा के बारे में, तो ये प्लेयर भी बहुत अटैकिंग खेलता है, काफ़ी ज़्यादा क्रॉसेस करता है। चैंपियंस लीग में एक गोल इसने भी किया है, चाहे तो आप इनको ले भी सकते हो। और रोजेरी है जो विद आउट गोल पॉइंट भी दे जाता है और गोल असिस्ट का चांसेस, गोल का चांस कम रहता है लेकिन असिस्ट कभी कभी प्रोवाइड कर देता है। तो आप लेना है तो ले लो, लेकिन सामने रियल मैड्रिड की टीम है तो इतना जल्दी तो हार मानेगी नहीं। तो मुझे लगता नहीं कि इन सभी प्लेयर्स का गोल असिस्ट इस मैच में आएगा। ओके, अब हम बात करें एम डी रून और यहाँ से एडरसन। एडरसन का यह है कि ये थोड़ा सा अटैकिंग खेलता है और एम डी रून ये है कि दोस्त ये डिफेंसिव खेलता है। एम डी रून का भले ही आपको फैंटेसी में ज़्यादा पॉइंट देखने को मिले, लेकिन एडरसन भी कोई कम पॉइंट नहीं देता, बहुत अच्छा पॉइंट देता है। ओके, तो इन दोनों में ये है कि दोनों प्लेयर ऐसे हैं कि नब्बे मिनट खेलेंगे और गोल असिस्ट का चांस आर लेस, और बिना गोल के बीस बीस पॉइंट तो एटलीस्ट दे ही जाएंगे। अगर आपको लगता है कि सामने वाले मतलब इन इस टीम के अटैकर गोल नहीं मारेंगे तब ये उनसे ज़्यादा पॉइंट दे जाएंगे। बात करें यहाँ से डी कैटेलायर के बारे में, तो रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है चार्लेस डी काटेलायर का, दो गोल चार असिस्ट चैंपियंस लीग में कर चुका है, तो इनको हम हंड्रेड टेन परसेंट टीम में लेकर चलेंगे। बात करें यहाँ से मैटियो रेटिग्यू और यहाँ से लुकमान, देखो दोनों प्लेयर बहुत शानदार हैं, दोनों ही प्लेयर इस टीम की तरफ से सबसे की प्लेयर हैं। अगर अटलांटा की टीम जीतेगी तो दोनों का आपको गोल में या असिस्ट में कंट्रीब्यूशन जरूर देखने को मिलेगा, और हारेगी तब भी इनका किसी न किसी एक का गोल जरूर आएगा। मैं लुकमान पर ज़्यादा भरोसा करता हूं तो इसलिए मैं इनको लेकर चला हूं। आप चाहे तो रे, मैटियो रेटिग्यू को ट्राई कर सकते हो। चैंपियंस लीग में दो गोल इसने किए हैं और लुकमान का जो आए हैं सिर्फ और सिर्फ देखा जाए तो दो गोल एक असिस्ट आया है। ओके, तो आप इन दो में किसी एक को ले सकते हो। मैं अपनी टीम में लुकमान लेकर चला हूँ। फिर से एक बार एक बार क्लियर कर देता हूँ, मैं अपनी टीम में लुकमान लूँगा, काटलायर लूँगा, प्लस मैं एड्रेसन को कोशिश करूँगा लेने की और इस टीम को गोल कीपर लेकर जाऊँगा। अगर हम एक डिफेंडर को लेंगे सात को लेंगे, लेकिन अभी के लिए नहीं ले पाएंगे क्योंकि सामने की टीम के डिफेंडर ज़्यादा पॉइंट देते हैं इनसे। ओके, मेरा प्रेडिक्शन वैसे भी दोनों तरफ से गोल है, तब तो उन्हीं डिफेंडर को लेना ठीक रहेगा। बाकी आपके सामने हर एक प्लेयर का स्टेट्स है, आप चेक कर लेना। अब हम देखेंगे सामने की टीम की लाइनअप जो इस मैच में है, कौन सी team, Real Madrid, one of the best club. Real Madrid team four four two का फॉर्मेशन से प्लेइंग इलेवन में खेलती है। हर एक प्लेयर का स्टेट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। पांच मैच खेले चैंपियंस लीग में, पांच मैच का स्टेट्स है। विनीसियस जूनियर ने चैंपियंस लीग में चार मैच खेले, चारों मैच में स्टार्ट स्टार्ट किया, हर मैच नब्बे मिनट के एवरेज रहा, चार गोल किए। सबसे ज़्यादा गोल चैंपियंस लीग में रियल मैड्रिड की ओर से विनीसियस जूनियर ने किए, जो आज के मैच में कम बैक करेगा। पिछले कुछ मैच से ये इंजरी के कारण बाहर था, लेकिन आज खेलेगा। ओके, बाकी इसी प्रकार आप स्टेट्स देख सकते हो, एम्बापे का रिकॉर्ड देख सकते हो, रूडीजर का भी चैंपियंस लीग में दो गोल आए ही इस सीजन में। ओके, अब हम बात करें कोर्टोइस इस टीम का गोलकीपर रहेगा। जैसे मैंने आपको बताया दोनों टीम के गोलकीपर बराबर से टेस्ट होंगे, जिसको चाहे पिक कर सकते हो, लेकिन मैं इनको अभी के लिए नहीं लूँगा। बात करें डिफेंस में तो यहाँ से फ्रान गार्सिया और यहाँ से वाजक्यूज। वाजक्यू के गोल असिस्ट का चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं और इस चैंपियंस लीग में एक गोल ये कर चुका है, तो मैं फुल बैक को सजेस्ट करता हूँ। फ्रान गार्सिया के बारे में बात की जाए तो गार्सिया भी इतना ज़्यादा पॉइंट तो नहीं देता, लेकिन इससे पहले जिस क्लब में खेलता था ना वहाँ पर असिस्ट बहुत करता था, लेकिन यहाँ पर तो भाई इसको इतना मौका मिला नहीं है तो अपना मतलब हुनर दिखाने को, क्या पता आज के मैच में अच्छा खेल जाए। रूडिजर का दो गोल आए हैं तो मैं इनको सजेस्ट करूंगा, ऐसे ही मैचेस में गोल स्कोर करता है। असेंसियो एक एवरेज प्लेयर, एवरेज नहीं कह सकता सॉरी, इसने पाँच चार मैच खेले हैं रियल मैड्रिड के लिए रिसेंटली, क्योंकि इंजरी के कारण रियल मैड्रिड का डिफेंस तो बहुत ही वीक हो चुका है। असेंसियो ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखा है उन कंडीशन में। ओके, तो देखो फैंटेसी के नज़रिए से तो असेंसियो अच्छा प्लेयर नहीं है, लेकिन टीम के नज़रिए से बहुत शानदार है। तो इस टीम की तरफ से जो डिफेंस में एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो यहाँ से रूडिजर है और यहाँ से वाजक्यूज है। मैं इन दोनों को लेकर चला हूँ, क्वार्टोइस, असेंसियो और फ्रान गार्सिया अभी के लिए ड्रॉप कर चला हूँ, लेकिन आप चाहे तो गार्सिया को ट्राई कर सकते हो। बात करें।
अटैकिंग मिडफील्ड बारे में यहाँ से वालवर्डे है जो गोल भी करता है, असिस्ट भी करता है, बिना गोल के पॉइंट भी देता है, एक नब्बे मिनट भी खेलता है, तो एक बेहतरीन ऑप्शन है। अब तक चैंपियंस लीग में गोल नहीं किया, लेकिन क्लब लेवल पर इसका परफॉर्मेंस अच्छा था। ओके, जूड बेलिंगम इस टीम की तरफ से एक बेहतरीन फिनिशर है और एक बेहतरीन मिडफील्ड भूमिका भी निभाता है, तो हम इनको लेकर चलेंगे। लुका मोड्रिच का नब्बे मिनट का कंफर्मेशन नहीं कह सकता, लेकिन हाँ ये है, ये साठ पैंसठ मिनट खेलेगा और साठ पैंसठ मिनट में ही तीस पैंतीस पॉइंट दे जाता है, ये इसका प्लस पॉइंट रहता है। गोल असिस्ट का चांस एक्स्ट्रा रहते हैं, वैसे कम करता है गोल असिस्ट तो, लेकिन मैं फिर से आपको मैं क्लियर कर देता हूँ, ये ऐसा प्लेयर है। ओके, चौमेनी के बारे में बात की जाए, चौमेनी से ज़्यादा उम्मीद करेंगे नहीं कि गोल असिस्ट का इसका चांस तो है नहीं, और नब्बे मिनट का मैं श्योर नहीं रखता। बात करें Mbappe, Vinicius Junior, obviously one of the best striker फिलहाल के टाइम पर, तो इनको ड्रॉप करना मतलब खुद के पैर पर खुद ही तेज कुल्हाड़ी मारना उसके बराबर है। ओके, तो इनको हम दोनों को लेकर चले हैं। एक बार मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ, यहाँ से ये ये प्लेयर आपकी टीम में होने चाहिए, याद रहे। ओके, अभी के लिए मैं थोड़ा सा रिस्क लेकर चलता हूँ, गार्सिया को ड्रॉ लेकर चला हूँ, बाकी ड्रॉप किया है मैंने अपनी टीम से इन प्लेयर्स को। लुका मोड्रिच के बारे में आपको क्लियर बता ही दिया है, बाकी आपके सामने हर एक प्लेयर का स्टेट्स आप चेक कर सकते हो। तो दोनों टीम के लाइनअप को देखा, अब उन्हीं प्लेयर्स को लाइनअप के बजाय अब टीम रखते हैं, तब कैसी टीम बनती है देखते हैं। तो ये टीम बनती है। तब अभी के लिए मैंने कैप्टन जो बनाया है जूड बेलिंगम बनाया है, देख सकते हो कैप्टन जो बेहतरीन है, और एम्बाप्पे को मैंने वाइस कैप्टन बनाया है। आप चाहे तो विनीसियस जूनियर को वाइस कैप्टन बना सकते हो। क्यों? क्योंकि भाई एम्बाप्पे और जब जूनियर एक साथ खेलते हैं तब जूनियर वाइस पेनल्टी लेता है, ये चीज़ क्लियर कर दो। तो भाई आप वाइस कैप्टन जूनियर को बना सकता हूँ। लुकमान को लेकर चला हूँ, काटालायर को लेकर चला हूँ, एड्रेसन को लेकर चला हूँ, फेडरिको वालवर्डे को लेकर चला हूँ, रूडिजर, वाजक्यूज और फ्रान गार्सिया को लेकर चला हूँ, प्लस गोलकीपर लेकर चला हूँ। ओके, तो इस टीम में जो भी चेंजेस होंगे आफ्टर लाइनअप अपडेट मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में, टॉप कमेंट में है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। जो भी अपडेट्स रहेंगी वहाँ पर दी जाएंगी इस मैच से लेकर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकन ऑन करें। Best of luck guys, thank you.